नमस्कार दोस्तों विल्कम डू स्टडी आएक्यू नाओ यहाँ पे आप देखोगे यह है निटो और यह है सीएस्टियो दोनों अपने आपे मिलिटरी पैक्ट्स हैं एक लेड़ वाई युएसे और दूसरा लेड़ वाई रश्या नाओ डिसकस करेंगे दोनों में अंतर क् विकॉज ओफ अर्मेनिया अर्मेनिया पार्ट है सीएस्टियो का तो बाई डिफॉल्ट उन्होंने यह सोचा कि जब एजरवाईजा टर्की से इन पर अग्रेशन होगा तो रश्या इनकी हेल्प में आएगा अंडर सीएस्टियो मगर अभी के लिए ऐसा हुआ नहीं है अर अर्मेनिया की एक और डिमांड ये भी है कि आज के समय CSTO के जो दो अबसर्वर कंट्रीज है उस में से एक है अफगानिस्टान तो अर्मेनिया यह चाहता है कि सिंस आज के समय अफगानिस्तान से बहुत सारे मुझाहिदीन लड़ रहे हैं एजरवाईजा की तरफ से अग बहुत कुछ आपको जानने को बलेगा A lot to know, a lot to discuss As always, but before we begin Google Play Store पर जाओ, download the study IQ education app और यहाँ पर आप खरी सकते हैं मेरा science and tech course Now, first of all, NATO NATO की full form है North Atlantic Treaty Organization यह एक military alliance है जिसको established किया गया था 1949 में इस military pact का एक और नाम भी है Washington Treaty और NATO के headquarters आपको मिलेंगे और यहाँ पर आप देख पाएंगे 30 देश हैं जो NATO का part है आज के समय इसमें से आप अगर देखेंगे कई देश हैं जिनके पास nuclear weapons भी है और जो recent इनका member है 2020 में जिसने join किया था NATO को यह है North Macedonia So पहला difference है NATO और CSTO में The number of members NATO के total 30 member है और CSTO के सिर्फ 6 member है यहाँ पर आप देख पाएंगे इनके members अर्मेनिया, बेलारोस, कजाकस्तान, किर्गिस्तान, रश्या और तजिकिस्तान और एक aspect यहाँ पर यह भी है के NATO का जनम हुआ था 1949 में whereas CSTO मतलब के collective security treaty organization जिसके headquarters हैं Moscow रश्या में इसका जनम हुआ था 1991 में now initially CSTO के 9 member थे जिसमें Azerbaijan भी शामिल था, जी हाँ एक time था जब Azerbaijan और Armenia दोनों member थे of the CSTO और फिर 2002 में CSTO को renew किया गया और आज के समय यहाँ पर 6 member हैं और 2 है observer states, एक है अफगानिस्तान और दूसरा है सर्विया, now कहने को आप अगर देखो तो NATO और CSTO कहते हैं कि हमारा जो system में operate करने का same ही है, आपने एक NATO country पर attack किया, मतलब कि some NATO countries पर attack किया, और similarly आपने एक CSTO countries पर attack किया, तो मतलब कि जो 6 की CSTO countries है, सब पर आपने attack किया, मगर क्या यह reality है इसका answer है नहीं, देखो पहली बात तो यहाँ पर यह है, कि NATO में rules clearly defined है, और यह लोग properly अपने rules follow करते हैं और NATO की policy में आपको contradiction बहुत ज़रा कम दिखेगी, वेरा CSTO की जो countries हैं, काफी बार अपनी fellow countries को ही नुकसान पुचाती है, for example Russia, Russia और Belarus, दोनों आज के समय हत्यार बेशते हैं, एजरबाईजा और अर्मेनिया को, आपको जानके हरानी होगी कि 85% जो weapons है आज के समय एजरबाईजा के पास, they come from Russia और Belarus, नाव इस बात को लेकर अर्मेनिया ने काफी बार उलोशना करी है रश्या की किया कैसे एलाई हैं, हम दोनों कंट्री CSTO के मेंबर हैं, तो नेटो में जिस तरीके से रूल है कि एक कंट्री अगर थ्रेट माना जाता है किसी कंट्री का, तो उस कंट्री को सारी नेटो कंट्री वेपन सेल नहीं करेगी इस टाइप का कोई भी रूल एक्जिस नहीं करता CSTO में, और इसलिए रश्या की बहुत बार उलोशना हो चुकी है, यहाँ पर आप देखेंगे आर्टिकल है, from 2016 रश्या डिफेंड्स सेलिंग आर्म्स तो बोथ एजरवाईजा और अर्मेनिया अब आज के समय जो conflict चल रही है बिट्रीन एजरवाईजा और अर्मेनिया वहाँ पर दोनों देश, रश्या वेपन्स यूज़ कर रहे है एक दुसरे के civilians को मारने के लिए तो यह अपने आपे काफी अजीब बात है कि एक CSTO कंट्री ही अपने CSTO कंट्री का जो एनमी है उसको वेपन्स बेशता है और इन दे फ्यूचर भी बेशता रहेगा इसके लावा एक और डिफरेंस यह है कि क्या measures लिए जाएंगे to protect each other अब NATO में clearly इनका Article 5 यह कहता है कि अगर एक attack होता है armed attack होता है including the use of armed force on any NATO country तो इसका मतलब sub NATO country पर attack हुआ है under NATO's Article 5 इसके comparison में आप अगर देखो CSTO को तो इनका है Article 3 वहाँ पर जो यह शब्द्यूज करते हैं यह काफी convincing है नहीं यह लोगे कहते हैं कि सब CSTO countries help करेगी एक दुसरे की अगर किसी भी country की जो territorial integrity है participation तो CSTO में legally binding कोई aspect नहीं है कि अगर एक CSTO country पर attack हुआ है तो सब को aggressor पर attack करना होगा अगर CSTO country चाहे तो यहाँ पर pull out भी कर सकती है तो यह एक बहुत वड़ा difference है बिट्वी NATO और CSTO नाव यहाँ पर मैं यह भी mention कर दूँ यहाँ पर article 3 में यह voluntary participation लिखा हुआ है मगर Russia यह कहता है कि एक mutual understanding है कि अगर कभी भी एक country की जो territorial sovereignty है इस पर बहुत यह बड़ा खतरा आ गया तो बिलकुल सारी CSTO countries उस country के बचाब में आएंगे मगर क्या हम कह सकते हैं कि Armenia के case में ऐसा हुआ बिलकुल भी नहीं Azerbaijan आज भी Russian weapons यूज कर रहा है Russia ने अपने weapons ना यूज करने का कोई clause यहाँ पर लगाया नहीं है और even दो CSTO countries के बीश में एक understanding यह है कि इन दुनों देशों का जो dispute है यहाँ पर उसको लेकर CSTO countries का भी jump नहीं करेगी मगर आज के समय जो conflict है दुनों countries की यह छड़े दिन में पहुच चुकी है और अब Azerbaijan बॉम कर रहा है Armenia की cities को even in their mainland, disputed area के बाहर और इसके लावा Armenia openly यह भी कह चुका है कि Turkey इनका एक fighter jet shootdown भी कर चुका है इस सब के बावजूद Russia और बागी जो CSTO countries है अब तक यह लोग बस यहाँ पर कह रहे हैं कि बाचीज से जो issue यह resolve करना चाहिए CSTO अभी के लिए यहाँ पर activate नहीं होगा whereas आप अगर देखो Article 5 को तो जब USA पर attack हुआ था 9-11 का तो उसके बाद USA ने NATO का जो Article 5 है यह वो किया था और इसके अंडर बहुत सारी NATO countries ने अफगानिस्तान में various operations carry out किये with the US Army तो देखो यहाँ पर conclusion यह है कि Military Pact खराब नहीं होते असा नहीं है कि Military Pact आप sign करेंगे तो उसका कोई result होगा नहीं इससे पहले आप अगर देखो तो जो Warsaw Pact sign किया या था अंडर USSR in 1955 यह काफी effective था और इसमें NATO का जो Article 5 है ऐसे provision थे whereas CSTO काफी कमजोर है अपनी legal language में और अपनी actions को लेकर तो CSTO को आप compare नहीं कर सकते हैं NATO के साथ और even Warsaw Pact के साथ तो यह हैं लासिस इस पुरे topic का Thanks for listening and as always God bless you all झाफी का बजा दो दे ःसमें